Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ methi ki khasta kachori की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बहुत ही आसानी से बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ मैंने 200 ग्राम इतना मेथी का साग लिया है। आप देख सकते हैं, मैं इन्हें सबसे पहले तोड़ लूँगी। तो मैं सारे साग को तोड़ लेती हूँ और तोड़ने के बाद मैं इन्हें धो लूँगी। तो यहाँ मैंने सारे साग को तोड़ लिया है, अब मैं इन्हें धो लूँगी। तो मैंने साग को धो लिया है, आप देख सकते हैं। अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। मैं यहाँ थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ, लगभग आधा चम्मच इतना मैंने नमक ऐड किया है। अब मैं इन्हें ढककर इसे बॉईल करूँगी। तो साग को मैं पाँच मिनट के लिए बॉईल करती हूँ। मैं इन्हें लो फ्लेम पर बॉईल कर रही हूँ। तो हमारा साग पक गया है, आप देख सकते हैं। अब मैं इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। हमारा साग ठंडा हो चुका है। अब मैं इन्हें मिक्सचर जार में डालूँगी और अब मैं इसमें तीन से चार हरी मिर्च, लहसुन और एक छोटा अदरक का टुकड़ा मैं ऐड कर रही हूँ। अब इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इन्हें ग्राइंड कर लिया है। अब आटा गूँथेंगे। तो मैंने यहाँ हाफ के जी गेहूं का आटा लिया है। अब मैं यहाँ ग्राइंड किए हुए मेथी के पेस्ट को ऐड करूँगी। अब एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। अब रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप रिफाइंड ऑयल या घी किसी चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल ऐड कर रही हूँ, लगभग दो चम्मच इतना। अब मैं इसमें अजवाइन ऐड कर रही हूँ और कलौंजी ऐड कर रही हूँ। अब इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
और हल्का सा पानी ऐड करके कचौड़ी का आटा गूँथ लेंगे। बॉईल करते समय मेथी के साग ने जो पानी छोड़ा था, मैंने उसी पानी का यूज़ किया है। तो मैं यहाँ थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने कचौड़ी का आटा गूँथ लिया है। अब इसके छोटे-छोटे गोले बनाकर मैं इनकी कचौड़ियाँ बेल लूँगी। तो पहले मैं छोटे-छोटे बॉल बना लेती हूँ। मैंने आटे के बॉल बना लिए हैं। अब मैं कचौड़ियाँ बेलूँगी। तो आप देख सकते हैं मैं हल्का सा रिफाइन लगाकर कचौड़ी बेल रही हूँ। तो मैंने कचौड़ियाँ बेल ली हैं। अब मैं इन्हें तलूँगी। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई गरम होने के लिए चढ़ा दिया था। अब मैं यहाँ इसमें रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। हमारा रिफाइंड ऑयल गरम हो चुका है। अब मैं कचौड़ियों को तल लूँगी। कचौड़ियों को मैं गोल्डन ब्राउन होने तक तलूँगी। इसे मैं मीडियम फ्लेम पर तल रही हूँ। कचौड़ियाँ हमारी लाल होना स्टार्ट हो गई हैं, आप देख सकते हैं। तो हमारी कचौड़ियाँ गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब मैं इन्हें निकाल लूँगी। तो हमारी methi ki khasta कचौड़ियाँ बनकर तैयार हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you.